Hello children, welcome to ASA Education. आज हम करेंगे छठे क्लास की संस्कृत की किताब रुचिरा के आठवें चैप्टर सुक्तिस्तबकः की एक्सरसाइज। पहला क्वेश्चन आप अपने आप करेंगे, इसमें सभी श्लोकों को गाकर सुनाना है आपको। तो दूसरा क्वेश्चन है, श्लोकांशों का मिलान करें। तो का और खा इसमें क्या दिया हुआ है? का में एक पंक्ति दी हुई है श्लोक की और खा में दी हुई है, तो आपको मिलाना है इसको, कौन सी पंक्ति किसके साथ मिलेगी। तो पहला है तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम, इसलिए प्रिय ही बोलना चाहिए। तो इसमें क्या होगा? बचने का दरिद्रता, बोलने में कैसी कंजूसी। अगला है गच्छन पिपील को याति योजना नाम शतान्यपि, तो चलती हुई चींटी सौ योजन तक भी चली जाती है। तो इसमें क्या बनेगा? गच्छन पिपील को याति योजना नाम शतान्यपि। अगला है प्रिय वाक्य प्रदानेन, तो प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जंतवः, प्रिय वाक्य प्रदान करने से सभी प्राणी संतुष्ट होते हैं। अगला है किम भवेत् तेन पाठेन जीवने यो न सार्थका, उस पाठ को पढ़ने से क्या लाभ जो जीवन में सार्थक ना हो। अगला है काकः कृष्णा पिका कृष्णा, कौआ भी काला होता है कोयल भी काली होती है, तो कौआ काला होता है कोयल काली होती है। को भेदा पिक काकयो, कौए और कोयल में क्या अंतर है। तो पहला हो गया तस्मात् प्रियम ही वक्तव्यम, बचने का दरिद्रता। अगला है गच्छन पिपील को याति योजना नाम शतान्यपि, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः, किम भवेत् तेन पाठेन जीवने यो न सार्थका, काकः कृष्णा पिका कृष्णा को भेदा पिक काकयो। आपका अगला क्वेश्चन है प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, उनके लिखने हैं आपको आंसर। पहला क्वेश्चन है सर्वे जंतवः केन तुष्यन्ति, सभी प्राणी किससे संतुष्ट होते हैं? तो सर्वे जंतवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति, सभी प्राणी प्रिय वाक्य प्रदान करने से संतुष्ट होते हैं। पिक काकयो भेदा कदा भवति, कोयल में कौए में भेद कब होता है, कब अंतर पता चलता है दोनों में? तो बसंत समय पिक काकयो भेदा भवति, बसंत के समय में कोयल और कौए में भेद होता है। तो बसंत समय पिक काकयो, बसंत के समय में कोयल और कौए में भेद होता है। तो बसंत के समय में क्या होता है, जो कोयल होती है बोलती है तो पता चल जाता है कि कौन कोयल है कौन कौआ है। वैसे पता नहीं चलता क्योंकि दोनों ही काले होते हैं। तो बसंत के समय में जब कोयल बोलती है तो उसके बोलने से पता चल जाता है कि ये कोयल है, और जब कौआ बोलता है तो उससे पता चल जाता है कि ये कौआ है। अगला है का गच्छन योजना नाम शतान्यपि याति, कौन चलता हुआ सौ योजन तक भी चला जाता है? तो पिपीलिकः गच्छन, चलती हुई चींटी सौ योजन तक भी चली जाती है। अस्माभिः किम वक्तव्यम, हमें कैसा बोलना चाहिए? तो अस्माभिः प्रियम वक्तव्यम, हमें मीठा बोलना चाहिए, हमें प्रिय बोलना चाहिए। तो पहला होगा सर्वे जंतवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति, बसंत समय पिक्काकयो भेदा भवति। अगला है पिपीलिकः गच्छन् योजनानां शतान्यपि याति, अस्माभिः प्रियं वक्तव्यम। आपका चौथा क्वेश्चन है, उचित कथनों के सामने आम और अनुचित कथनों के सामने ना लिखिए। तो जो सही है उसके आगे आपको लिखना है आम, हाँ, और जो गलत है उसके आगे आपको लिखना है ना। पहला है काकः कृष्णा न भवति, काकः कृष्णा न भवति तो जो कौवा है काला नहीं होता, कौवा काला नहीं होता, तो ये चीज़ क्या है, गलत है, क्योंकि कौवा तो काला होता है। तो काका कृष्णा न भवति, इसके आगे आप लिखेंगे ना। अस्माभिः प्रियम वक्तव्यम, हमें प्रिय बोलना चाहिए, हाँ ये बात सही है, तो हम लिखेंगे आम। बसंत समय पे काकयो भेदा स्पष्टा भवति, बसंत के समय में कोयल कौवे में भेद स्पष्ट होता है, ये बात भी सही है, तो इसके आगे आप लिखेंगे आम। अगला है बेनतेहा पशु अस्ति, बेनतेहा जो गरुड़ है वो तो पक्षी होता है, इसमें लिखा है पशु होता है, तो ये गलत है, तो इसके आगे आप लिखेंगे ना। बचने दरिद्रता ना कर्तव्या, बचनों में दरिद्रता नहीं करनी चाहिए, कंजूसी नहीं करनी चाहिए, ये बात सही है, तो आप लिखेंगे आम। तो पहले में लिखेंगे ना, दूसरे में आम, तीसरे में आम, चौथे में लिखेंगे ना, पांचवें में लिखेंगे आम। आपका पांचवा क्वेश्चन है मंजूषा से समानार्थक पद चुनकर लिखिए। तो बॉक्स में कुछ सिनोनिम्स दिए गए हैं, तो आपको देखना है कौन सा किसके साथ ठीक बैठेगा, कौन सा किसका समानार्थक शब्द है। तो बचने, बचने को और क्या कहते हैं, बचन या कथन, तो बचने कथने। बैनतेहा, बैनतेहा किसको कहते हैं, गरुड़ पक्षी को, तो बैनतेहा गरुणः। अगला है पुस्तके, तो होगा ग्रंथे। रवे, रवे कहते हैं सूरज को, तो यहाँ हो गया सूर्यस्य। पिकहा, पिकहा माने होता है कोयल, तो ये हो गया कोकलाहा। तो पहला हो गया बचने कथने, बैनतेहा गरुणः, पुस्तके ग्रंथे, रवे सूर्यस्य, पिकहा कोकिलः। आपका छठा क्वेश्चन है विलोम शब्दों का मिलान कीजिए। तो आपको क्या करना है, का और खा में जो शब्द दिए गए हैं तो देखना है कौन सा किसका उल्टा शब्द है, कौन सा किसका विलोम शब्द है। तो सार्थका, सार्थका का उल्टा क्या होगा, निरर्थका। कोई चीज़ सार्थक है, ठीक है, उसके उल्टा क्या होगा, बेकार है, निरर्थक है, तो निरर्थका। कृष्णा माने होता है काला, इसका होगा श्वेता सफेद। अनुक्तम माने होता है जो कहा ना गया हो, इसका होगा उक्तम जो कहा गया हो। गच्छति माने जाना, आगच्छति माने आना।
फिर है जागृतस्य, इसका होगा सुप्तस्य। तो पहला होगा सार्थका का निरर्थका, कृष्णा का होगा श्वेता, अनुक्तम का होगा उक्तम, गच्छति का होगा आगच्छति, जागृतस्य इसका होगा सुप्तस्य। बच्चों आपकी जो एक्सरसाइज है वो यहाँ पर ख़त्म हो गई। आप इसको अच्छे से समझ कर याद कर लीजिए और हमारे channel ASA Education को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.